कई असलाएमखलों फ्रेइंड कैसे हैं आप सब लोग तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुतीं इंड्रस्टिंग सी रेसिपी लेflo old आइस्कृम तो यह कुन सी वाल इसक्रीम सैंग्जृ से उपोरा बहुता देह का लिए स्किप करें और पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेर करिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा तो चलिए फटा-फट से इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं चिकन कोन बनानी की रेसिपी शुरू करते हैं कि यहां पर स्पाइसी चिकन कोन बनानी के लिए मैं यहां पर मैदा ले रही हूं तो सबसे पहले मैदे को गूंद कर लेना है हमें 3-5 कप मैदा हैं इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ओल डालेंगे एक चमम जितना इन सबीको अच्छी तरीके से मिक्स कर और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका कड़क सा आठा लगा कर ले लिए तो जब तक कि हमारा आठा जो थोड़ा सा सौफ्ट हो जाएगा और अभी हाँ पर इसके अंदर की फिलिंग बनाने की तैयारी कर लेते हैं यहां पर मैंने एक पैन में तेल गरम कर लि तीनों को दरदरा सा कूट ली हूँ आप चाहे तो मिक्सर ग्राइंडर में डाल कर भी इसको दरदरा सा पीश सकते हैं अधरक लसुन का कच्छापन खतम होने तक कि इसको भून लेना है और इसके बाद हम इसमें वेजेटेबल साइड करेंगे यहां पर है बारिक कटीवी प्याज है तो प्याज मेंने बिल्कुल थोड़ा सा डाल रही हूं इसमें और पता गोबी है और एक शिमला मिर्चे छोटी साइस की इसको भी मैंने बारिक बारिक स्लाइस कर ली हूँ आपको यहां पर जो भी वेजेटेबल्स पसंद है आप यहां पर डाल सकते हैं इसमें तो बस अब साथ ही में इसमें चिकन भी डाल देंगे हम तो मेरे देखिए यहां पर छोटे चोटे पीसे ले रही हूं चिकन के इसके लिए मैं वेजेटेबल और चिकन साथ में फ्राइ कर रही हूं आप अगर चिकन के पीस थोड़े बड़े ले रहे हो ना तो आप पहले को फ्राइ कर ले उसके बाद वेजिटेबल इसमें एड़ करें तो यह बॉनलेस चिकन है और यह फटा-फट से गल जाएगा इसके लिए में साथ में ही सब कुछ डाल रही हूं आप चाहे तो पहले चिकन को फ्राइ कर सकते हैं तो अब इन सभी को हम 2-3 मिनट तक अची तरीक अब इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले अड़ कर देंगे तो यह मैं सबसे पहले डाली हूं नमक अपने स्वादर नुसा डाले यह गरम मसाला पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है हमें गरम मसाला इसमें और लाल मिर्च पाउडर तो मैं हरी मिर्च डाली ती इसके और यह काली मिर्च का पाउडर है इन सभी को डालकर हमें तेज आंच में इसको पका लेना है लगातार हिलाते हुए दो से तीन मिनट फिर से हम मसालों को भी पका लेंगे तो बस अब ढ़कन लगा लेंगे इसमें और चिकन को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक के पका लेंगे तो बस पांच मिनट हम इसको तरीके से ढ़कन लगा कर छोड़ेंगे और उसके बाद हमारा चिकन बहुत अच्छी से सॉफ्ट हो गया होगा क्योंकि चिकन के पीस जो हैना बहुत ही छोटे-छोटे हैं बहुत जल्दी गल जाता है तो ढकन अटाने के बाद इसको दो मिनिट तक के हाई फ्लेम में भून लेंगे जिसे कि इसका जो भी पानी बगएर होगा ना थोड़ा बहुत वह सारा सूख जाए तो इसके लिए हम इसको दो मिनिट में तक के इस को ट्रांसफर कर लेंगे तो अब इसको और भी मज़ेदार बनानी के लिए हम कुछ और भी एड़ करेंगे इसमें तो यह हमारा स्पाइसी चिकन कोन है बिल्कुल मलाईदार बनानी के लिए मैं इसमें डाल रही हूं चीज तो यह एक चीज क्यूब है इसको मैंने छोटे- इसमें smoky flavor देना चाहते तो दे सकते हैं कोईले का धुआ दे सकते हैं लेकिन मैं नहीं दे रही हूं और अब इसका बैटर बना लेते हैं तो जो कौन को हमें dip करना है इसके अंदर तो मैं इहाँ पर मैदा ले रही हूं एक बड़ा चम्मच इसमें थोड़ा सा पानी डालकर और हमें इसका गाड़ा सा घोल बनागर लेना है तो इस बैटर को बहुत जादा पतला नहीं करना है इसके लिए आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर लंग सुप्री बैटर बना कर ले ले इसका क्योंकि अगर बहुत जादा पतला हो जाएगा ने ये बैटर हमारा तो यह तो अच्छी तरीके से इसमें कोट नहीं हो पाएगा तो इसके लिए आपको न इसका थोड़ा गाड़ा सा घुल बनाना है तो पानी आप थोड़ा थोड़ा ही डाले इसका बारबर चेक करती रहें तो देखिए मैं जीस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी एट करके इसका गाड़ा सा घुल बना ली हूँ बस इसी तरीके में हमें चाहिए इसको इसमें थोड़ा सा नमक भी एक पेड़ा काट कर ले लेते हैं तो फटा फट से चलिए इसकी जो हम शीट बना कर ले लेते हैं तो देखिए मैं पेड़ा काट कर ली हूँ और इस तरीके से आठा स्प्रिंकल करेंगे और इसका रोटी जिसा हम बेलते हैं उस तरीके से रोटी बेल सकते हैं तो आप चाहे तो इसको सिंगल सिंगल रोटी भी बना कर ले सकते हैं तो मैं यहाँ पर जिस तरीके से हम शीट बनाते हैं समोसे की पट्टी उस तरीके से मैं बना रही हूं तो देखें तीन मैंने एक ही साइज के शीट बना ली हूं मतलब रोटी बेल ली हूं छोटे से और उसके ओपर लगाएंगे सिर्फ आठा लगाएंगे इस तरीके से और अब इसकी पतली सी रोटी बेल कर ले लेंगे तो जब हम सिंगल सिंगल इस तरीके से बनाते है ना रोटी तो उतनी पतली शीट नहीं बन पाती है और क्रिस्पी भी नहीं हो पाती है उतनी तो जब हम इस तरीके से ज तो हम इसको देखिए पैन में इस तरीके से गरम पैन में रख लेंगे वह इसको हलका से गुमाना है बहुत जादा नहीं में है यख़ रोटी झाल। इस तरीके से अलग होना चाहिए तो इसके लिए ऐसको रह जरूरी है तो हलका सा है आपको और बहुत आराम से यह निकल जाती है पट्टी जो हमारी रहती है बस इसको देखे इस तरीके से छुडाना होता है और यह बहुत आराम से निकल जाती है और देखे आप देख सकते किता ट्रांस्पेरेंट बना हमारा यह शीट तो बस इसको इस तरीके से अलग करने के बाद म हम इसको कट कर लेते हैं तो इसी तरीके से समोसा वगरा जब बनाते हैं तो हम पट्टी इसी तरीके से बनाते हैं अगर आपको नहीं पता है तो जान ले अब तब मैं इसको बीच से कठ लगा रही हूँ तो कॉन शेप में बनाना एब हमें वेच से बीच से कठ लेंगे outer चेड़ं को अच्छी तरीके से हम चिपका लेंगे जिसे कि फ्राइ करते वक्त खूले नहीं और अंदर तेल भी ना जा पाए तो बस यह कोन के शेप में बन गया है अब इसके अंदर हमारी जो फिलिंग है ना इसको भर लेते हैं चिकन की फिलिंग और अच्छी टाइट से हमें भरना है इसको दबा दबा कर चिकन को तभी हम इ तो जब भी आप भरे तो चिकन को अच्छी तरीके से दबा दबा कर भरें नहीं तो जब आप इसको डिप करेंगे ना तो आपका चिकन बाहर निकल जागा मैं आपको बार बता रही हूं देखे सारे कौन मेरे यहां पर रेडी हो गये है अब चलिए इसको फ्राइब कर ले कर रहे हैं तो यह हमारी कीवी आइसक्रीम देखे अच्छे से गोल्डन गोल्डन सा कलर आ गया है इसमें पस इसी तरीके से हर तरफ से हम इसको सेक लेंगे यानि कि फ्राइ कर लेंगे अच्छे गोल्डन कलर आने तक कि और उसके बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे तो को जादा खुश होने वाले होंगे अगर आप इसको बना रहे होंगे तो तो बस यह देखिए मेरा कॉन जो है सारे रेडी हो गए है इसको निकाल लेते हैं और बागी के बैचिस को भी इस तरीके से हम फ्राइब कर लेंगे और अब चलिए देखिए हमारा कॉन बनकर रेडी ह इसको सजा लेते हैं प्लेट में तो बहुती मज़ेतार और बनाते वक्तों मुझे बहुत जादा मजा आ रहा था इस रेसिपी को आम तोर पर यह होता कि हम रोजा रखे होते हमें कुछ भी बनाने को मनने चाहता है लेकिन फिर भी कभी हमें कुछ काम हैं जो करना पड़ता है लेकिन यह रेसिपी बनाते वक्त मुझे बहुत जादा मजा आ रहा था तो चलिए अब इसको बहुत अच्छा इंट्रस्टिंग सा लुक देने के लिए मैं कुछ और भी करने वाली हूं इसके साथ जिससे के बच्चे खुश हो जाए तो सबसे पहले आपको तोड़कर दिखाती हूं अंदर से कितना ही अच्छा क्रीमी क्रीमी सा बना है और उपर से दिखिए एकदमी क्रंची और क्रिस्पी सा बना हिए तो देखिए अंदर से एकदम मलाईदार है बहुत जादा टेस्टी और यम्मी रेसिपी है तो अब मैं इसको आइस क्रीम की शकल देने वाली हूं तो इस तरीके से में ग्लास में रख लेती हूं तीन को बस बच्चों को खुश करने के लिए मैं यह कर रही हूं यह जरूरी नहीं है तो मैं बस खली आपको एक डेकोरेशन बता रही हूं इसकी बस इसके ऊपर हम थोड़ी सी मयोनिस के साथ इसको कोट कर लेंगे तरीके से तो पस हलकी सी मयोनिस लगा ली हूं मैं और इसके ओप टिप लगा देंगे यह है कैचप टमाटर कैचप तो देखें बिल्कुल आइसक्रीम की तरह दिख रही है ना तो अमीद करती हूं आज की रेसिपि आपको पसंद आई होगी पसंद आई हूं तो लाइक शे हु慌 टिजू आई है कर दोगी पसंद ठावा यह दो कर दो बाहये हूं मैं शू bitches को एा है को बिल्स की तो डेखें से लगा ले की हूगए तो गया है झाल किन अूँड है